चलिए तो आज की क्लास शुरू करते हैं। कैसे हैं आप लोग? और कल हम लोगों ने बहुविकल्पी कुछ क्वेश्चन देखे हुए थे जो कि हमारे varnamala से संबंधित थे। आज उसी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और आज इस चैप्टर को और इस पूरे अल्प जो बहुविकल्पी हैं इनको सबको पूरा ख़त्म करते हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? शा, सा, सा, हा कौन से व्यंजन कहलाते हैं? तो इसमें हमको ये देखना पड़ेगा कौन से व्यंजन कहलाते हैं। पहला ऑप्शन प्रका, प्रकपी, स्पर्शी, संघर्षी और स्पर्श संघर्षी। ठीक है, तो जैसा हमने पहले भी पढ़ाया हुआ था, ये सारे के सारे व्यंजन जो हैं ये कौस कैसे कहलाते हैं? या तो ये ऊष्म कहलाते हैं या ये संघर्षी कहलाते हैं। ये कैसे कैसे कहलाते हैं? ये या तो ऊष्म कहलाते हैं या संघर्षी कहलाते हैं। ठीक है, तो जब ऊष्म या संघर्षी कहलाएँगे तो इसके लिए हमारे पास देखिए कौन सा ऑप्शन हमारे लिए मैच कर रहा है, तो ये तीसरा वाला ऑप्शन ये हमारे साथ मैच कर रहा है। और इन्हीं शब्दों को हम अघोष और महाप्राण भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अघोष कहते हैं और महाप्राण, महाप्राण भी कहते हैं। ठीक है, चलिए अब हम लोग दूसरे ऑप्शन पे पहुंचते हैं। ठीक है, तो दूसरा जो क्वेश्चन है वो हमारा क्या है? निम्न में कौन सा घोष वर्ण है? ठीक है, तो जो हमारे घोष वर्ण होते हैं, जो घोष वर्ण होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं? ठीक है, हमने आपको बताया था जब हमने इसकी पूरी क्लास ली हुई थी तो हमने आपको इसमें बताया हुआ था कि जो घोष वर्ण होते हैं वो हमारे जो होते हैं वो सब जो उच्च-, हमारे जो व्यंजन होते हैं उसमें हर वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा। और अघोष कौन से होते हैं? पहला और दूसरा। अघोष में छोटा आ आता है तो उससे हमको ये पता चल जाता है अघोष तो छोटा यानी कि पहला और दूसरा, तो इसलिए घोष कौन सा हो जाएगा? तीसरा, चौथा और पांचवा। तो इसमें हमारे पास तीसरा, चौथा और कौन, पांचवा कौन सा है? तो का और खा, खा जो है वो दूसरा है तो यानी कि ये अघोष हो जाएगा। चा ये पहला है तो ये भी अघोष हो जाएगा। माँ तो पा, फा, बा, भा, मा, तो ये पांचवा है तो हमारा सघोष कौन सा हो जाएगा? हमारा कौन सा हो जाएगा? माँ। तो यानी कि हमारे पास हम ये कह सकते हैं कि ये कौन सा हो जाएगा? माँ। हमारा कौन क्या हो जाएगा? घोष वर्ण हो जाएगा। फिर अभी हमने जैसा बताया कि अघोष वर्ण कौन से होते हैं? अघोष वर्ण हमारे वो होते हैं जिनमें जिन उच्च जिनके उच्चारण में स्वतंत्र कंपन हो, हर वर्ग का पहला और दूसरा व्यंजन ही अघोष वर्ण होता है। तो जैसे आप देखिए इसमें से कौन सा हो सकता है, तो आ, जा, हा और सा। देखिए इसमें व्यंजन को गिना जाता है तो आ तो हो नहीं सकता, जा तो चा छा जा, तो जा हमारा चौथा है तो ये भी नहीं हो सकता, वो जो है घोष घोष हो जाएगा। हा तो या रा ला वा शा सा हा, तो जो हा है तो वो भी नहीं हो सकता। ठीक है, अब अब जो आते हैं, क्योंकि हा जो होता है वो हमारा सघोष और महाप्राण होता है। क्या होता है? हा होता है सघोष और महाप्राण। तो हमारे पास अब कौन सा बच्चा? सा। तो जैसा हमने बताया था सा सा सा, ये हमारे सब ऊष्म व्यंजी होते, ऊष्म होते हैं या संघर्षी होते हैं, और सा तक हमारे अघोष होते हैं, महाप्राण होते हैं, और हा जो होता है वो हमारा सघोष और महाप्राण होता है। तो हमारा इसमें से देखिए कौन सा मिल जाएगा? सा। तो सा क्या हो जाएगा हमारा? इसमें अघोष वर्ण हो जाएगा। सा क्या हो जाएगा? अघोष वर्ण हो जाएगा। ठीक है, चलिए चौथे क्वेश्चन पे चलते हैं। चौथा क्वेश्चन क्या है? घा का उच्चारण स्थान कौन सा है? ठीक है, तो देखिए जो हमारे पास घा का उच्चारण स्थान है, तो जैसा कि हम लोगों ने उस टेबल में पढ़ा हुआ था, टेबल में क्या था कि कंठ वाले कौन कौन से होते हैं? का खा गा घा अंगा, और तालव्य क्या होते हैं? चाचा जाझा या मूर्धान्त क्या होते हैं? टा ठा डा ढा णा। फिर दंत क्या होते हैं? ता था दा धा ना। ओष्ठ क्या होते हैं? पाफा बाभा मा। इनकी एक ट्रिक होती है जिसको हम लोग कहते हैं के टी एम दो। के से होता है कंठ, टी से होता है तालु, एम से होता है मूर्धन्य, डी से होता है दंत और ओ से होता है ओष्ठ। ये हमारी ट्रिक होती है। ठीक है, तो अब जो घा आता है किस वाले वर्ग में आता है? का वर्ग में। और का वर्ग कौन सा होता है? कंठ। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कंठ। ठीक है, चलिए अब हम लोग पहुंचते हैं पांचवें क्वेश्चन पे। पांचवा क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि जिन शब्दों के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं। ठीक है, तो जिन शब्दों के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं? देखिए अनुस्वर, तो अनुस्वर तो हो नहीं सकता। ठीक है, अनुस्वर क्यों नहीं हो सकता? ठीक है, फिर उसके बाद में अयोगवाह, अयोगवाह हमारे पास दो होते हैं, कौन कौन से? एक तो अनुस्वर होता है, कौन सा? अंग, अंग की बिंदी वाले को अनुस्वर कहते हैं, और अयोगवाह जो होते हैं उसमें दो आते हैं, अनुस्वर और विसर्ग। अनुस्वर होता है अंग की बिंदी वाला और विसर्ग होता है आहा वाला। तो अंतस्थ, तो अंतस्थ भी नहीं हो सकता। फिर आता है अकारांत। तो अकारांत क्या होते हैं? जो हमारे अंकारांत होते हैं वो हमारे वो शब्द कहलाते हैं जिनके जो है अंत में आ आता है। तो हमारा ऑप्शन सही क्या हो जाएगा? डी। फिर छठे क्वेश्चन पे पहुंचते हैं। छठा क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है? तो उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है तो दंत वाले क्या ट्रिक होती है? के टी एम दो। तो दंत क्या, ये कंठ हो गया, ये तालु हो गया, ये मूर्धान्ध हो गया, ये दंत हो गया और ये ओष्ठ हो गया। तो दंत वाले हमारे कौन सी पहुँचती जाके है, ता वर्ग वाली। तो ता वर्ग वाले में हम लोग कौन सा देखेंगे, तो देखते हैं कि दंत नहीं है, तो दंत नहीं है तो ता वर्ग वाले जितने हैं सारे निकाल देंगे। तो देखिए इसमें ता था दा, ता था दा धा ना, तो दा भी है, ता भी है, ना भी है, तो ये तीनों तो अलग हो गए, बचा कौन सा, टा, तो यही हमारा सही हो जाएगा। फिर सातवें क्वेश्चन पे आते हैं, निम्न में से अल्पप्राण वर्ण कौन से होते हैं। देखिए अल्पप्राण और महाप्राण दो वर्ण होते हैं हमारे पास, और जो अल्पप्राण होते हैं उसमें क्या होता है कि जैसा कि अल्पप्राण में छोटा आ बना है, अल्पप्राण में क्या बना हुआ है, छोटा आ, और ये पहला होता है, तो इसमें कितने वर्ण हैं, तो वर्ण एक दो तीन चार पाँच, पाँच हैं, तो यानी कि इसमें पहला, तीसरा और पांचवा, ये हमारे अल्पप्राण हो जाते हैं, क्योंकि इसमें छोटा आ है तो इस ट्रिक से याद करेंगे कि छोटा आ है तो छोटा आ के लिए यहाँ पे एक और बाकी पाँच हैं तो तीन पाँच, तो पांचवा जरूर लिया जाए, तो यानी कि एक तीन पाँच, तो यानी कि अल्पप्राण हमारे कौन कौन से हो जाएंगे, एक तीन और पाँच। तो देखो आ और बड़ा ये ले नहीं सकते क्योंकि ये स्वर हैं। फिर हमारे पास आते हैं फिर बी वाले में का और गा, ये का पहला है, गा तीसरा है, तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा। फिर आते हैं आठवें पे, तो आठवां हमारा क्या है, जो आठवां है हमारा वो क्या है, ठीक है, आठवां देखते हैं, आठवां क्या है हमारे पास। तो आठवां है निम्न में से नासिक के व्यंजन कौन कौन से होते हैं। तो देखिए जो नासिक के व्यंजन होते हैं उनके लिए हमारे पास देखना पड़ता है कि जो जिनकी जो है हवा नाक से निकले और जिनका ये कह सकते हैं कि ध्वनि नाक से निकले उनको हम नासिक के कहते हैं। ठीक है, कौन कौन से होते हैं, अंग्या, वा और ना, ना, मा, ये सारे हमारे कौन कौन से होते हैं, सब नासिक के व्यंजन कहलाते हैं। कौन कौन से होते हैं, एक तो ये होता है, एक हमारा ये होता है और एक हमारा ये होता है, फिर हमारा ये होता है और फिर माँ आता है। तो अब देखिए इनमें से हमारे पास नासिक के व्यंजन कौन सा है, तो हमें कौन सा दिखाई दे रहा है, इसमें ऑप्शन जो है शायद गलत हो गए हैं, तो इसमें सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर नौवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से अयोगवाह कौन सा है, कौन सा अयोगवाह। तो हमने आपको अभी पीछे भी पीछे भी क्वेश्चन में बताया अयोगवाह हमारे पास कौन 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 से होते हैं। अयोगवाह हमारे पास होते हैं दो, कौन कौन से होते हैं, एक होता है अनुसर जिसमें अंग एक होता है अनुस्वर जिसमें अंक की बिंदी ली जाती है, और एक होता है हमारे पास विसर्ग जिसमें ये हमारे पास इस आहा की ली जाती है। तो एक कौन सा होता है? एक होता है हमारे पास ये आहा। तो ये होते हैं हमारे पास दो विसर्ग होते हैं। तो अयोगवाह इसमें से कौन सा हो जाएगा? विसर्ग। विसर्ग है हमारे पास। महाप्राण इसमें नहीं आता है, संयुक्त व्यंजन इसमें नहीं आता, अल्पप्राण इसमें नहीं आता। तो हमारा सही क्या हो जाएगा? विसर्ग सही हो जाएगा। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास? अगला क्वेश्चन है कि तालव्य व्यंजन कौन से होते हैं? फिर वही ट्रिक आ जाएगी, के टी एम दो। ठीक है, ये के टी एम दो। अब के टी एम दो में क्या होता है? तालव्य, तो यानी कि कंठ, तालु, तालु के बाद कंठ का वाला वर्ग, ताल, तालव्य, ये ता वाला वर्ग, मूर्धान्य हमारा टा वाला वर्ग, और दंत हमारा ता वाला वर्ग, सॉरी कंठ हमारा का वाला वर्ग, कंठ का वाला वर्ग, ये टा वाला वर्ग, मूर्धान्य हमारा टा, ये दंत हमारा चा वर्ग होता है, दंत हमारा चा वर्ग होता है, और एम मूर्धान्य हमारा टा वर्ग होता है, ये ता वर्ग होता है दंत वाला, और ओष्ठ वाले हमारे सारे पा वाले वर्ग होते हैं। तो हमसे तालव्य पूछा गया है, तो तालव्य में कौन सा आ जाएगा? जितने भी जो तालव्य होते हैं वो सेकंड वाले, ये के टी एम दो के हिसाब से देखेंगे तो इसमें तालव्य मिल जाएगा। तो हमारा क्या हो जाएगा? ये ता वर्ग वाला तालव्य हमारे सेकंड वाले जो दूसरे होते हैं, का के बाद चा आता है तो चा वाले हमारे ये सब तालव्य हो जाएंगे। ठीक है, अब हम लोग आते हैं अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं। तो अनुनासिक व्यंजन देखते हैं। ठीक है, देखिए अनुनासिक व्यंजन हमारे पास कौन कौन से होते हैं। अनुनासिक व्यंजन वो होते हैं जिनमें हमारे हवा जो है उच्चारण के समय मुख से हवा जो है नाक साथ साथ नाक से भी निकले, मुंह से भी निकले, दोनों से निकले, तो वो हमारे कौन से होते हैं? अनुनासिक व्यंजन होते हैं। और तो ये वर्ग के प्रथम अक्षर नहीं होते हैं, वर्ग के तृतीय अक्षर ये भी नहीं होते हैं, वर्ग के चतुर्थ अक्षर ये भी नहीं, चतुर्थ अक्षर ये भी नहीं होते, वर्ग के पंचमाक्षर जो होते हैं ये हमारे होते हैं, क्योंकि इन्हीं में सब जो हवा है वो मेरी नाक और मुंह से दोनों से निकलती है। फिर भाषा निर्माण की इकाइयों का सही अनुक्रम क्या है? ठीक है, तो देखिए जो भाषा निर्माण की अनुक्रम इकाई होती है वो हमारी क्या होती है? ये कह सकते हैं कि भाषा निर्माण की सही अनुक्रम इकाई। देखिए सबसे पहले क्या आता है? शब्द आता है? नहीं, शब्द तो हमारा जो है वर्णों से मिलके बना होता है। फिर तो शब्द शब्द वाले ये तो हमारे बेकार हो गए। पद, पद भी नहीं आ सकता। सबसे पहले क्या आती है? ध्वनि। ध्वनि से हमारा शब्द बनता है, शब्द से पद बनता है, फिर वाक्य बनता है। ठीक है, तो हम लोगों को यहाँ पे हमारा सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ये चौथा वाला हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चौथा वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा।
ठीक है, तो इसमें जो है ये चौथा वाला सही हो जाएगा। ठीक है, चौथा वाला इसमें सही है। ठीक है, अगले वाले पे पहुंचते हैं, तेरहवां क्वेश्चन। तेरहवां क्वेश्चन क्या है? या रा ला वा ये किस वर्ग के व्यंजन है? तो देखिए या रा ला वा जो हैं ये किस वर्ग के व्यंजन है, जैसा कि हम लोग पहले भी पढ़ चुके थे, हमने जब इसका पूरा एक क्लास ली हुई थी तो क्लास में हमने बताया था जो या रा ला वा जो होते हैं ये सघोष और अल्पप्राण होते हैं। ठीक है, और ये अं-, अन्तःस्थ व्यंजन भी कहलाते हैं। तो देखिए तालव्य, तालव्य हमें पता है कि हमारे पास जो होते हैं वो चा वर्ग वाले होते हैं। ऊष्म हमारे पास क्या होते हैं, जो हमारे पास शा शा सा और हा होते हैं ये ऊष्म होते हैं। जो अंतस्थ होते हैं ये हमारे कौन कौन से होते हैं, या होता है, हाँ हमारे पास कौन सा होता है, या होता है, रा होता है, ला होता है और वा होता है। ये चार वर्ण हमारे अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं और यही हमारे इस जो जो है वर्ग जो है व्यंजन अंतस्थ के अंदर। ओष्ठ भी हमको पता है क्या होता है। तो फिर अब आते हैं लास्ट क्वेश्चन पे, ये है निम्नलिखित में से उच्चारण स्थान के आधार पर कंठ से लेकर मुख विवर के मुख विवर में उच्चारित ध्वनियाँ निम्नलिखित ध्वनियों का सही अनुक्रम क्या है। तो देखिए इनका जो सही अनुक्रम क्या है, सबसे पहले जो होता है हमने के टी एम दो, क्या होता है, के टी एम दो ये होता है। सबसे पहले कंठ, फिर तालु, फिर मूर्धांध, ठीक है, और फिर आता है दंत और फिर ओष्ठ। तो देखिए इनमें हमें सबसे पहले जिसमें भी कंठ दे रखा होगा वो हमारा सही हो जाएगा। तो पहला ऑप्शन दे रखा है कंठ, फिर तालव्य, और जो वत्सर्य होता है इसी को हम लोग मूर्धान्ध भी बोलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आता है दंत और फिर ओष्ठ। तो यानी कि हमारा ये पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। और आप लोगों को इसकी जो pdf है वो मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आज की क्लास यहीं तक रखते हैं। और चैनल को जो है अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और हो सके तो वीडियो को ज़्यादा तक ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए।